डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बिहार राज्य के छपरा ज़िले के जीरादेई नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम महादेव सहाय और माता का नाम कमलेश्वरी देवी था और माता का नाम कमलेश्वरी देवी था। इनकी माता एक धार्मिक महिला थी। वह अपने पुत्र को, वह अपने पुत्र को हमेशा रामायण की कहानियाँ सुनाया करती थीं। इनकी प्रारंभिक शिक्षा अपने ही गाँव के स्कूल में शुरू हुई और इनका उच्च शिक्षा कोलकाता विश्वविद्यालय से हुई, जहाँ से उन्होंने एमए और एलएलबी की परीक्षा प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण किए। बाद में मुजफ्फरपुर कॉलेज में अध्यापन कार्य करने के बाद बाद में मुजफ्फरपुर कॉलेज में अध्यापन कार्य करने के बाद पटना और कोलकाता हाई कोर्ट में, पटना और कोलकाता हाई कोर्ट में वकील भी रहे, वकालत भी की, वकील भी रहे, वकालत भी की। लेकिन इनका लगाव हमेशा से, लेकिन इनका लगाव हमेशा से राष्ट्र सेवा की ओर था, राष्ट्र सेवा की ओर था। यह महात्मा गांधी जी के, यह महात्मा गांधी जी के कार्य से बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने गांधी जी के साथ चंपारण की सविनय आंदोलन में, कई स्वतंत्रता आंदोलन में भी भाग लिए, जिनके कारण जिनके कारण कई बार इनको जेल भी जाना पड़ा और वकालत भी छूट गई। अखिल भारतीय कांग्रेस, अखिल भारतीय कांग्रेस ईमानदारी और प्रतिभा को देखकर, ईमानदारी और प्रतिभा को देखकर संविधान की निर्माण करने वाली, संविधान की निर्माण करने वाली सभा के सभापति पद के लिए, सभा के सभापति पद के लिए नियुक्त किए गए, नियुक्त किए गए। बाद में उन्होंने भारत के, बाद में उन्होंने भारत के उन प्रथम राष्ट्रपति बना दिया गया। उन्नीस सौ बासठ में इनको भारत की सर्वोच्च उपाधि भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया, भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। इनकी मृत्यु अट्ठाईस फरवरी, इनकी मृत्यु अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को हो गई, उन्नीस सौ तिरसठ को हो गई। रचनाएँ भारतीय शिक्षा, गांधी जी का then, मेरी आत्मकथा, यूरोप यात्रा। रचनाएँ भारतीय शिक्षा, गांधी जी का then, मेरी आत्मकथा, यूरोप यात्रा।